यहुदी कितने साल पूरे बाहर का कि 1000 साल रहे 2000 साल रहे हम नोग कभी को हम नोग ने कुछ परास से निकाला कभी हमने нे किसी कि लडकी को भाया कभी हमने कि जी को मडक करवाया कभी हमने किसी की बीवानि ल parch human हर statidate रहता है कमामला जिससे कर्ज लिया उसको देए या जिसने हेल्प की उसको दिया और हम लोग देते जादा हैं लेते कम हैं यहुदियों की बहुत बड़ी खासियत है यह देखिए आपका क्वेश्चन मिलियन डॉलर से भी बड़ा क्वेश्चन है यह सारे के सारे लोगों को इनके प्रोपगंडा में इनके विक्टिम बुद्दू बनाके रखा हुआ है अर्बों रुपे कातार देता है खमास को यूरेपियन यूनियन खमास को और प्लेस्टिन अथारिटी को अमेरिका भी पता ने कितना पैसा आता है देखिएगा हमारा नुकसान बहुत हो रहा है क्योंकि इनके नुक्सान इनको इनकी भारत में किसी भी यहुदी को भारतियों ने प्रस्क्यूट नहीं किया आज तक इस्राइल पर हुए हमास के भीशन हमले और दरिंदिकी के बाद सारी दुनिया का ध्यान इस्राइल और हमास की लड़ाई पर लगा हुए हमास के आतंगवादियों ने कि जिस तरह से इस्राइली में बच्चों महिलाओं और मुजर्गों के साथ दरिंदिकी है वैसा आज तक दुनिया में कहीं देखनों को नहीं मिला हुए हलागी इस्राइल हमास के आतंगवादियों को बूर तोड़ जवाद दे रहा है और लगातार उनके खिलाफ कड़ी क कि इस सारे परिदेश्चे में पूरी दुनिया जो है उसकी निगाँ इसराइल और हमास के लड़ाएं पर लिखनी है पूरी दुनिया के जो अधिकांस मुस्लिम डेस हैं उनकी हमास के प्रती हमदादी है जबकि एक बहुत बड़ा वर्ग दुनिया का वो इसराइल के साथ भारत के प्रथान मंतरी नरेंदर मोदी ने भी बेहद दुटूक सब्दू में कहा है कि संकट की इस घड़ी में पूरा भारतिया समाच इसराइल के साथ खड़ा हुआ है और खड़ा भी क्यों हो इसराइल के सार भारत के संबंद बहुत पुराने रहे हैं आज इसी मुद्धे पर बात्चित करने के लिए हमारे साथ इसराहिल से सीधे चुर रहे हैं चाने माने चिगिस्षक डाक्टर ओराम इब्रहाम जी इब्रहाम साब आपका बहुत-बहुत स्वागत है जै भारत जै इजराहिल सबको नवरात्री की शुब कामना हैं हम यहां से सबको विश्क करते हैं इजराहिल से हमारी तरफ से हमारे परिवार की तरफ से और हमारे जहां जहां रहते हैं उस गाहां हमारे शहर की तरफ से सबको पूरे हमारे देश्वासियों की तरफ से हम आपक तो नौदुरुगा की नौरात्री की शुपकामनाई करते हैं शुपकामनाई देते हैं वा तेखी यही सुनदर्ता है और यही भारती और इज्राइल की संस्कृति का इस हिस्चा है कि आप कितने मतलब एक ऐसे धागेश के साथ हमारे साथ बंदे हुए है इस्राइल के लोग कि वो भारत के लोगों को अपना मानते हैं यहां की संस्किर्ति यहां के रिवाजों को पूरी मानता देते हैं डग्साब मैं इस पूरे परिपेक्ष में आप से एक बात जानना चाहा हूं कि इस्राइल और हमास के वीच और फिलिस्टीन के बीच इस पूरे जो लडाई है यह पूरे बवांद के गारन क्या है कि देखिए गाप पूरे बीबाद का कारण है हम जरह आप को बता देते हैं थोड़ा सा हमें अलब करेगा यह स्क्रीन सेर करक्रणा करें अगर आप हमास का जो आप ऊडर्श के जो अगर पड़ लेंगे हम आपको एक मिनिट में दिखा देते हैं आप मुझे को एड्मिन बना दीजे प्लीज यह देखेगा यह है इनका हमाज चार्टर अब अगर इसको आप पढ़ेंगे हमाज चार्टर को केरफुली और ज्यादा पढ़ने कोई जरूरत नहीं है यह प्राब्लम यह है इनकी अप देख रहे होंगे स्क्रीन पर इंक यह कुल बिल्कुल बिल्कुल हूँ दा मेन पॉइंस हमास के जो मेन पॉइंस चार्टर के हैं वो यह हैं दा मेन पॉइंट सब दे हमाज चाटर्ड थे conflict with Israel Israeli is a religious and political the Palestinian problem is a religious political Muslim problem and the conflict with Israel is between Muslim and the Jewish infidels तो देखियेगा ये Muslims के बीच में है Jewish infidels के बीच में है Palestine भी है problem इन्होंने बताया is a religious political problem वो है दूसरा पॉइंट है all Palestine is Muslim land and no one has the right to give it up the land of Palestine is sacred Muslim land and no one including Arab rulers has the authority to give up any of it जो पूरी Palestine है पूरी Palestine का मतलब क्या होता है मालूम आपको पूरा Palestine का मतलब होता है जो पूरा Palestine का मतलब होता है है पूरा इस्राइल यह Muslim land है यह अभी की वह जो अभी की जो पलिस्टाइट बनी हुई है एक छोटा सा मैप मैप में वह आता है को डार्क ग्रीन या काला रंग वो नहीं जो पूरा Palestine है वो इस्राइल है वो पलिस्टाइन है और वो मुस्लिम आफ्टाइब जिहाद होली वार होली वार इस दा मैंने मीन फार इस्लामिक रसिस्टेंस मुवमेंट खमास इस्लामिक स्वाष्ट्ट्रियू मुवमेंट का मतलब होता है खमास टू अचीव इस गौल्स ठीक है तो यह जिहाद के थूर्व इन्के जो वह गोल्स हैं उनको लेना है इनके जो मुख्यों देश उनका वो है इसके बाद थोड़ा सा थोड़ी कंटीनुटी में गड़गर हो जाएगे हम पढ़ सकते हैं नहीं मैं देख रहा हूं रख सब पढ़ रहा हूं इसको नहां पढ़िए गा तो तो इसके लिए एन अन कम्प्रोमाइजिंग और यह जो कह रहे हैं कि इसमें कम्प्रोमाइज नहीं होगा किसी भी तरह का जी ठीक है इस जिहाद को एक लंबे समय से इन जो जिसको यह अपनी जिहाद बता रहे हैं इस जिहाद को एक लंबे समय से मूह तोर जवाद देता रहा हैं इसमें आप जब यह समझ जाएंगे ना तो आपको पूरी जो है ना आपको वो हो जाएगे जिहाद मस्ट बेस्ट अगेंस इस्राइल एनी एग्रिमेंट रिकॉगनाइजिंग इस राइट तो एक्जिक मस्ट वी टोटली अपोस्ट मतलब इस्राइल को एक्जिस्ट नहीं करना चाहिए जिहाद इस पर्सनल ड्यूटी अफ एवरी मुस्लिम यह देखिएगा दूसरा उसके बार आगे का पॉइंट है इंपॉर्टेंस अफ फॉस्टरिंग इस इस्लामिक कॉंसियस्नेस मतलब जो इस्लाम की जो वह है मतलब जानकारी सब को मिलना चाहिए सब को आप सब के पास म इस्लामिक कॉंसियस्नेस जो इस्लाम की विचारदारा है वो सब के पास पहुंचन चाहिए मच अफॉर्ट मस्ट भी इन्वेस्टेग फॉस्टरिंग इस्लाम कॉंसियस बाइम आप एडुकेशन रिलिजास पॉलिटिकल इंडॉक्ट्रिनेशन इन देश्पर अब लेडिक इस्टरिए उस पर यह मुस्लिम समराज स्थापित करने के पीछे इस अब लड़ाई कर रहे हैं बस यह जो देखिएगा चाहिए आप पलेस्टीन वालों का जगड़ा कहलो चाहिए मुस्लिम ब्रदर होट का जगड़ा कलो चाहिए हमास हमास की मैट तुमें जो वह है अब आगे दा इंपॉर्टंस अब बॉस्लिम सोलिटरिटी ए ग्रेट दील अव इंपॉर्टंस इस गिवन तो मुस्लिम सोलिडरिटी वन फोस्टेशन एट तु दे नीदी थो दा इस्टिबलेश्मेंट अब नेट्वर्क अब वेरियस चैरिटेवल सोसाइटी ठीक है इन एड चार्टर इस राइफ बिद ओवर एंटी सेमिटिजम तो एंटी सेमिटिजम मतलब यह पूरी तरह से अगेंस जूज अगेंस जूज जूज के ब्रोद में है बिल्कुल से एकॉर्दिटी जूज जूज पीपल आफ ओनली नेगटिव ट्रेट जो यहूदियों को जो भी है इस चार्टर के अनुसार नेगटिव ट्रेट बुरी बाते ही है इन में और प्लांट प्लैनिंग तो टेक ओवर डवर्ल्ड थी जूज गोर पूरी तरह सें यहूदियों के अगेंस्ट है यह पुरा यहूदियों के तो खिलाफ है ही सांती एक पूरी मानवता के खिलाफ भी है बिल्कुल आप बिल्कुल सरी कह रहा है और यह देखिएगा इसको अपने यहीं कर देते हैं तो यहूदी लोग जो है ना इस देखो इन्होंने क्या छचुदर छोड़ी है कितना जूट दुनिया को यह बुद्द क्लासिकल इरोपियन इस्लामिक बेज एंटी सेमिटीजम तो देखिएगा यह है हमारे इसकी जो जड़ है ना यह जो चार्टर्ड है इनका हमास का यह जो गाजा पट्टी में जित्ती भी मुस्लिम रह रहे हैं क्या वो भी सब इसी को खानों करते हैं बिल्कुल सब कि सब कोई दुनिया का हर मुस्लिम गाजा पट्टी कहलो चाहिए उप गाजा पट्टी कहलो वेस्ट बेंग कहलो जृड़न कहलो जो भी मुस्लिम कंट्री है और समथन कर रहा है नहीं और काम भी कर रहा है इसके की फि evan-palistina authority जो पीए है जो अरफात जो थे अरफात जो था जिसको भी सपोर्ट करने का एक ही कारण है कि आप यहुदियों से लड़िए और आप यहुदियों को खतम करिए पूरी दुनिया में जो यहूदी जो जाती है यहूदी जो कौम है उसको अपनी बहादुरी उसको डवलप्मेंट उसको इंसानियत उसको मानुवता और उसको एक दिकास वाली सोच के लिए जाना जाता है और आज तो पूरे वर्ड में कोई देस ऐसा नहीं है जहां इस्राइल की सक्ती का या उसके संसादनों का या उसके किसी भी सादन का अशर नहीं एक तरह से इस्राइल बहुत से ऐसी देसों का रोल बाडल है जो कही ना कही तरक्की में बहुत पीछे हैं पूरी दुनिया मानती है कि देखिए आज इसराइल ने कितनी तरक्की गी तो यहूदी जो कौँब है वो तो बहुती मानवतवादी है बहुती विकास सील है और भोती धर्म बेक्ष है बिल्कुल बिल्कुल वो जो आज देखिए कि जो हमारा तोरा है वो बाइविल बना और तोरा को मिला के लोग कितनी अच्छी लाइव जी रहे देखिएका आप यूरप के लोग कैसे ले रह रह रहे हैं अगर हमारे यहोदियों की जीवन से अगर ये इस्लाम का टेरर अगर खतम कर दिया जाए तो हमारी लाइव इतनी और भी अभी तक जतनी सबसे जब हमारी मिलियंगी और इसके बाद हमारा जो है यह हम लोग आगें क़ुछर की मेडिकल साट हर चीज में वह देखिए को आप बात कर रहे हैं वह इसलीओं की देन है यूट्यूब्साइश्ट है यह इसले आप ढॉकर् कर दिया लिए और यह मोटरोला फोन यहां बना आप सिराल में ऐस एहां बनाते न इसके बात दिस-कौंग कि डिफेंस के चेट में भी इसराइल ने पूरी दुनिया को एक आइना दिखाया है पूरी दुनिया को गास्ता दिखाया है बिल्कुल बिल्कुल डिफेंस के उसमें तो जो चीजें अपनी जो उन्होंने एक राइफल बनाई है तब और वो सिर्फ वो खुदी यूज करते हैं उन्होंने इप अपने भारत की वत्रता की से बारत को दी है वह कमंडोंस को बागी दुनिया में किसी उनका जो अन्हों ने बनाया है मर्कबा फॉर वह कितना दुनिया का नंभर वन यह टू है और इसको अमेरिका के लोग कह रहे हैं कि इसकी टेक्नलोजी आप हमें दो हम भी बनाना चाहते हैं और अभी उन्होंने एक और टैंक उता रहा है इसी इसी वाले वार में वो टैंक बहुत ही ज्यादा हाई-टेक है भारत में भी इसराइल का बहुत बड़ा निवेस है और मेरे ख्याल से 300 से जादे कंपनिया भारत के विकास के लिए काम कर रही है बिल्कुल बिल्कुल आप बहुत से कह रहे हैं बिल्कुल से कह रहे हैं अच्छा अब आप प्रदार मंत्री नरेंदर मोधी ची नहीं यह कहा कि इस संकट की घड़ी में भारतीय समाज और भारत पुरा इसराइल के साथ खड बहुत खुश है और खुश है और ऐसा भी नहीं है इसराइल के लोग भारत में तीन हदार साल से रह रहे हैं 2900 से रह रहे हैं और आज तक किसी ने भारत में किसी भी यहूदी को भारतियों ने पर्सेक्यूट नहीं किया आज तक यह यह नोन फैक्ट है and this is truth तो इसके लिए क कभी कभी हमारे जो सरकारे रहती हैं वो abstain करती हैं United Nations में या फिर पलिस्टीनियंज के favor में करती हैं लेकिन इसराइल आज तक भारत के साथ है रहेगा और था कभी भी United Nations में जब भी जेन की की बात होती है तो इसराइल favors, इसराइल votes in favor of India at any cost तो हम लोग बहुत खुश हैं और यह और हम आपको बात उसी तीसरी चौथे दिन की बात है जब यह दुश्रू हुआ था चौथे पांचवे दिन बहुत सारे भारतियों ने हमारे ambassador हैं वहां पर जिदिली में उनको लेटर लिखा कि हम इसराइल जाना चाहते हैं और इसराइल की आर्मी के साथ हम लड़ आप हमारे लोग हम हमारे बारे में कुछ सोच रहे हैं हम भारत तो इसराइल को अपने से अलग मांता ही नहीं हमारे साथ आपके सम्मंध आज से थोड़ी है वह हमेशा मद्बूत रहेगा कार्गिल यूद के समय भी इसराइल ने भारत की बहुत मदद की आफ्टर वार छे महीने के बाद हमने टाइमस ऑफ इंडिया में टॉप में एक कौने में चोटा सा आर्टिकल देखा हाव इंडिया वन दे वह वह कार्गिल वार इसके बाद विके जब इसराइल ऐसा लिखा था फिर उन्होंनों उसके डीटेल्स दिये थे कि इसराइल के लोग इस शिप में बहुत सारे हत्यार रखके पता नहीं कौन से देश देश का एक जंडा लगा थे जंडा लगाया उन्होंने उसके उपर और वो सेल किया गुजरात के कांग कारगिल में भारत में पाकिस्तान को बहुत दूर चड़ा दी बिल्कुल तो और 19 सब्सक्राइब अगर आज के परीपेक्ष में बात करूं तो पूरे भारत वर्स में बहुत बड़ी आबादी इस्राइल के पक्ष में खड़ी है और हमारे चाहे चाहे स्कोलर हो चाहे व्य बड़े विद्वान हो चाहे हमारे जक्षा विष्श्चञ हो चाहे हमारे आनमी के популяр हो सभके सब एक सवर में कह रहे हैं कि हम इस्राइल के साथ और इस्राइल जो हमास के साथ जो कर रहा है वो बहुत जुरूरी है पूरी दुनिया से धार्बी कटरता जब तक खत नहीं होगी तब तक इस तरह के युद्ध और आत्रवाद अभी रुकेंगे नहीं यह देखेगा अभी तो अब थोड़ा सा अमेरिका ने अपने रंग दिखाना शुरू कर दिया है क्योंकि अमेरिका जो है न वो यह चला रहा है क्या नाम है इनका यह बरा खुशें उबामा चला रहा है अमेरिका बाइडन का कोई रोली नहीं है वाइट हाउस में सब कुछ कोई चल रहा है और आप देखिए जब से बाइडन पावर में आये आये हैं तब से जगड़ा शुरू हो गया है रंप के टाइम में और इसके फॉर येर्श में किसी नहीं हिम्मत नहीं की यूक्रेन और रसिया नहीं की कि वह यूक्रेन को अब कर सकते हैं किसी पलिस्टीम आइसिस को ठिकाने लगा दिया था बहुत सारे अच्छे काम किये ट्रम्प ने और अनफार्चनिल ट्रम्प को जवर्जस्ती बेहिमानी से हराने वाले यह जो मुस्लिम लोग हैं अमेरिका के इस्पैसित बराक हुसेन उबामा बराक हुसेन उबामा और मुस्लिम ब्रादर आइसिस को प्रमोट करने वाला आइसिस का आप बताइए इसा कौन सा कुछ नहीं किया जब आइसिस पूरी तरह से लीवान्त में हिराक में और सीरिया में जब पूरा उनका वो तो विदिन फॉर्टी टॉन्टी फॉर आइसिस बिकेम दट रिचेस्ट टेरर ओर्गनिजेशन इन दे वर्ल अपने उबामा उस्टाइम बहुता अभी तो बीच में अमरिका के विद्यश मंत्री का इस्राइल दो रहा हुगा और अमरिका के रक्षा मंत्री भी इस्राइल चाहे और अमरिका ने अपना एक बेड़ा भी भेजा इस्राइल की मदद के लिए इसको कैसे देखते हैं कि देखिएगा अभी क्या है कि यह बाइडन का भी ऐसा लग रहा है हमाएं एक अंदर अंतरमन की बात है कि बाइडन थोड़ा सा अभी प्रेस्टीनियंस के लिए तो यह उबामा ने बुला होगी क्या कर रहे हो चलो बंद करो यह क्या हो रहा है यह और हमाज को इसको गाजा को इसराइल को लेने की कोई ज़रूरत नहीं है ठीक है असलिमें यह जो जो तोड़ा-फोडी होई है ना यह उबामा के प्लैन की अगेंस्ट हो गई लेकिन सब्सक्राइल अगर गया वहां पर गाजा में अंदर चला गया तो खमास का खत्म हो जाएगा पूरी तरह से और फिर अभी यह एक स्ट्राइजी हम लोगों की चल रही है हम जो लोकल इसराइली सिटीजन है जो रहते हों यह कह रहे हैं कि आप गाजा लो और गाजा लेने क सब्सक्राइब को जिसका खामयाजा नहीं देखिएगा हमारी डेटा है अब है आपको 2005 में इसको गाजा को इसराइलियों ने छोड़ा अर्बों के लिए इनके लिए पलिस्टीनियन के लिए 2006 में खमास ने उसको टो टेक ओवर किया और विदिन टू यर्स 2008 ट्वैल फॉर्टीन ट्वंटीवन कितने वार्स लड़े गए अब बताएए यह अपने हाँ से अपने प्रॉप कुलाडी मारना नहीं कहला है गाइए अगर यह गाजा को अपने साथ रखते गाजा को अपने अंदर में रखते तो यह प्राब्लम होने वाली नहीं थी कुछ नहीं होता ना जो आज जो इसराइल भुगत रहें पिछले खमास का अब छोड़ दीजे इसको देख लेगे दो साल के अंदर कतार इरान पता नहीं कहा कहा से पैसा आजाता है भर से कड़े हो जाते हैं और अभी हम देख रहे आपको बता दे रहे अगर यह जो है ना अगर यह जाके हमारी आर्मी अगर विसको सफाया नहीं करती है तो आफ देख लेने दोज साल एक डेट साल के अंदर ऐसे अठेक होगा अम आपको क्या लगता है ृत किक्तने दिनों में पूरा गाजा इस्राइल की अथ में आजाएगा हु आ ना यह घृवा देख है फूल मूस्ट हूस्त पूरिए तरसions नहीं किंई हो ही है भूल इज्राइल की आर्मी नोश को पूरी तरह से चारों तरफ से गेल लिया है लेकिन जो अंद्रूने जो चीज से हैं जो पूरा इनका infrastructure है इनिकी जो टरेंल्य इनके जुर रॉकट लांचर के जो वह हैं जगें है इनकी वो सब इस्राइल को डिस्ट्रॉय करना है और देखियगा अभी फाइरिंग हो रही है इसका मतलब यह है कि इनके पास में था पर और भविश्य में कोई और प्रक्राकर दाना चाहिए इसका इंपड़ा बाकी की population लोटके आ जाएगी, इस्राइल की आर्मी और इस्राइल उस population का ख्याल रखेगा, कोई जरूरत नहीं किसी को देने की, या आप किसी को अच्छी करने के लिए कुछ करो, और फिर आपके उपर आ जाए वो फिर. तो आपका कहना ये है कि बहुत चल्दी ही पूरे गाजा पर इस्राइल की शाना का नियंतरण होगा और वहां का administration, वहां का A to Z कबजा इस्राइल सरकार के पास होगा. ये हमारी सोच है, हमारे citizens की सोच है, लेकिन अब इसमें आज जो बाइडन का जो बयान आया है, उसने सब को जगजोर करके रख दिया है, सारे मीडिया को, सब लोग बाइडन को धोके बाज बोल रहे हैं, बाइडन ने ये कहा है, कि अगर इस्राइली आर्मी गाजा में ये कोई, ये क्या है, ये उबामा का प्रेशर है उसके उपर करने के लिए, और वो रुकवा भी देगा उबामा, आगे की प्रोसेस पूरी रुकवा देगी, और उबामा इस एंटी अमेरिकन, देश द्रोई है उबामा, क्यों, क्योंकि उसके कितने citizens मारे गए, और इस 150 के लॉट में, कम से कम 17 से 20 और जादा भी हो सकते हैं, अमेरिकन सब भी वो हैं, होस्टेजेज हैं, फिर भी उसको ये कह रहा है कि नहीं, अभी कुछ मत करो, ये है, अभी पॉलिटिक्स नहीं होना चाहिए यहां पर, और अगर फ़र इनको ये काम करना चाहिए, इनको एक काम करना चाहिए कि buy a Benko bo ключ भाई आप अपना काम करो लैट एसजो वर उडवर्क शलोम नमस्ते आप अपना काम करें अपना काम कर नदी अपका कि हमारी अब का कहना है या है श्याइल की लोगों के भी सोच है कि अभी वाइट हाउस और से ब्राक उबामा चला रहे हैं बिल्कुल 100% यह जग जगत जाहर है यह वाइट हाउस को उबामा चला रहा है बहुत जो बहुत हाइली क्वालिफाइड इंटलेक्शुल्स जो हैं वो उनको मालूम है और यार शूर कि वाइट हाउस को अमेरिका को उबामा चला रहा है यह पूरी इस पूरे टकराव में इस पूरी लड़ाई में इसका सांस्केटिक राश्टवाद जो है इसराइल का उसका कितना बानुक्सान हो रहा है देखिएगा हमारा नुक्सान बहुत हो रहा है क्योंकि इनके नुक्सान इनको इनकी आइडियोलोजी के अनुसार इनका कोई नुक्सान नहीं हो रहा है इसलाम के अनुसार इनकी तो आइडियोलोजी की लड़ाई है कि एक आइडियोलोजी ऐसी है जो जीवन को जीवन रक्षक है और एक आइडियोलोजी ऐसी है कि जीवन को खतम कर दो आपके जीवन आप यहां आए हो एक्जाम के लिए आए हो अगर मर गए तो भी आपको जन want to मिलेगी और बीज में अल्ला है अगर आपको सब कुछ देगा अगर आप अल्ला के काज के लिए और अल्ला का काज क्या है मार मार के मुस्लमान बनाई है इस काज में अगर आप जीत गए तो आपको पैसे मिलेंगे और और अगर इस काज की लड़ते हुए अगर आप मर आपको वाइन मिलेगी, आपको विस्की मिलेगी, उसकी नदियां वहाँ बैह रहे हैं, आपको यह सुन्दर आउरते मिलेंगी, जिनका पता नहीं क्या का वो और नुद्रा के लिए वो तुद्धर इसी सोच का बहुत लंबे समय से कश्मीर में इसी सोच को हमने भी जहला, इ आज वह वहाँ पर सुन्य परसेंट है, हमने जनता के साथ मिलकर उसको कुचलने का काम किया, तो क्या आप इस पूरी समस्या का हल कैसे डूंडते हैं, कि यह इसराहिल में फिर से वही खुसाली, फिर से वही शानती, फिर से वही सांस्कृतिक राष्टवान और फिर से वही कि एकताब प्यार का संदेश फैले, यह इसका कैसे हल लिख लेगा, देखिएगा, इसका हल इतना प्यारा हल है, मगर इसको करने नहीं चाहते, देखिएगा, अर्बों रुपे, खर्बों रुपे, कतार देता है, खमास को, यूरोपियन यूनियन खमास को और प्लेस्टिन अथारिटी को, अमेरिका भी पताने कितना पैसा आता है, अगर उस पैसे को, यह लोग अपने उपर खर्ज करें, तो इन लोगों से खुशहाल आदमी, कोई नहीं रहेगा दिन्या, लेकिन, इतना करॉप्शन है इन लोगों में, दोनों जगए, खमास में भी, और इमने य लेते हैं और हत्यार में लगा देते हैं, ठीक है, पलिस्टीन अथारिटी के इलेक्शन पिछले 14 साल से नहीं हुए है, वहां का जो प्रेसिडेंट है, प्रेसिडेंट बोलते हैं, जिसको महमूद अबास नाम है, अबू माजन भी बोलते हैं उनको, उस बंदे ने अभी त कर लिया, जो कुछ बोलता है, अगेश उसके, ठोक दो उनको, मार दो सीदे, सुरी, यह लोग तो लोग तो लोग तो इनको नहीं है, ठीक है, भी हमारी बात खतम नहीं हुए, बर्मा जी, अच्छा, अब क्या है, देखेगा, अब इस पैसे को, अच्छा, इनके पास कितने देश है, 57, 52, 35, कितने हैं, और Middle East ही मैं, दो पड़ोसी दो, दो पड़ोसी, तीन, चार पड़ोसी देश जो है ना, सबके सम मुसलिम है, साथी, अरभिया के पास कितनी जगे है, इजिप्ट के पास कितनी जगे है, जॉर्डन के पास कितनी जगे है, कितनी पापुलेशन हो होगी इनकी, पलेस्टीन की, चार लाख, सारी, चार मिलियन, साड़े चार मिलियन, इस पैसे से, अच्छा, फिर और एक पॉलिसी बनाई जा सकती है, कि जो इनकी प्रापटी यहां पे है, पलेस्टीन की जो प्रापटी यहां है, पूरी की पूरी प्रापटी का एक एवैल वह प्रवर्पटी की को जैसे हमारा घर है हम इसमें रहते इसकी इसकी वैल्यू है 1 मिलियन श्यक को हो जाता ह। हो दो करोड़ रुपए तो करोड़ रुपए है हम आपको दे रहे हैं दो करोड़ रुपए है चलो गवर्मेंट खरी दी गवर्मेंट आव इज्राइल इस बाइंग यहाउस इन टू क्रोर रुपीज आप दीजे और जाए अच्छा इसके बाद या तो कोई भी एक मुस्लिम कंट्री इनको ले सकती है या फिर पांच-छे मुस्लिम कंट्री मिल के ले सकती है चार मिलियन में साड़े चार मिलियन में हाफ मिलियन इजिप्ट में बेज़ दो हाफ मिलियन जॉड़न में बेज़ दो हाफ मिलियन सीरिया में बेज़ दो हाफ मिलियन ऐसे करके आप अच्छा आप अर्भी बोलते हो आपका खुदा एक है आपका कज्चर एक है आप किसी भी मास्क में एकठे होके प्रेयर कर सकते हो आपके लोग आपका सिस्टम आपके पैसे आपको करो ना इस बात को इस्राइल भी फिरी हो जाएगा आप भी फिरी हो जाओगे दोनों तरफ से इस्राइल के लोग भी मर रहे हैं यह तो आप बहुत शानदार हल बता रहे हैं कि मिस्र में भी और सीरिया में और Zorotan में भी लाखों हेक्टेर जमीर खाली पड़ी है और पॉपुलेशन कम है तो अगर इस समस्या का एक इस्थाई हल अगर देखना है दुनिया को धूनना है तो यह सारी जो जनसंग क्या है वह इन चारों देशों में बढ़ जाए और वहां रहें आराम से बेलकुल और इसके बाद इसके बाद कुछ सालों तक एड देते रहा हूं यूरापनी यूनिन की आजाए अमेरिका की और इसके बाद पिर उनके इंडस्ट्री खड़ी हो जाए उनकी अगरी किल्चर खड़ी हो जाए फिर उनको रहने दो अपने पाउं पर क्यों उनको पता पाद में काम नहीं करता गाजा में सबके सभी सिए यूनियन के पैसे पर तरह यह जीता है चार चार बच्चे हैं अच्छा मकान है और यह मकान वकान के लिएlere component को कुछ काम ही नहीं करते हैं अब बाई जब किसी को फ्री में हर चीज मिल रही तो काम करने ही क्या जूरू है आप बिगाड रहे हो उनको तो एक तरह से यूनियन पर दबाग क्यों डालता इस्राइल कि यहां जो करें यह देखिए आपका क्वेश्चन मिलियन डॉलर से भी बड़ा क्वेश्चन है यह सारे के सारे लोगों को इनके प्रोपगंडा में इनके विक्टिम कार्ड में इसलाम के विक्टिम कार्ड में बुद्दू बना के रखा हुआ है बेवकूप बना के रखा हुआ है एक और इसका एक और एक्जाम्पल दे रहे हैं जितने भी यह अरभी लोग जो है भाग जाते हैं कि हम इस जगे में सेफ नहीं है वो यूरप चले जाते हैं जर्मनी में हैं बेल्जियम में हैं बेल्जियम की तो इन्हों ने हालत खराब कर दी हम थे वहां पर एक साल के लिए पढ़ने गए थे हम बेल्जियम में उसको मुस्लिम कंट्री बना देंगे यह कुछ सालों बाद इंग्नेंड की अतनी खराब है कि वहां को यह सिविलाइज़ेशन करके उसेथ एक अच्छी खासी भाछ भागन्य का सांच में काम किया है कि पूरी दुनिया पर दूंब मैं दो इंग्लेंड को कर्यांड हों सारे पुरी यूरप क्वारी परदूसियूस्ट बहुत ही सब् और इनकी कुरामन में लिखा हुआ है कि जो कुछ भी कर रहा है वो अल्ला कर रहा है बस वहीं इनकी प्रोग्रेस डवेलपमेंट सब यह खतम हो यह अच्छे खासे कॉंटिनेंस को अच्छे खासे सिविलाइज जगे को यह यह बिल्कुल जाहिलियत में ढखेल देते हैं इनक ने रखी बेल्जियम है इंग्लैंड है कनाड़ा है अस्टेलिया है और अभी ताजा ताजा अफिरांस में भी यह मामला हुआ कि जहां यह लोग बड़ी संख्या में सरनार्थी के तोर पे पहुँचे और वहां की नागरिता प्राप्त की और फिर उसी देश के लिए यहुदी कितने साल पूरे बाहर हजारों साल रहे हम लोग कभी को हम लोगों कुछ निकाला कभी हमने किसी की लड़की को भगाया कभी हमने किसी को मड़करवाया कभी हमने किसी की बैबानी बैंक बैंक हर अप टूट रहता है हम लोगों का मामला जिससे करज लिया उसको द वहां जाते हैं उसी थाली में खाके उसी में छेद करते हैं वहां देखिए गाई इनका टेक्सपेयर्स की मनें से यह रहते हैं और फिर वहां जगड़ा करते हैं वहां की इकानमी बिगाड़ देते हैं वहां के लोगों को परिशान करते हैं शांती से काम नहीं करने देते हैं पिल्कुल आप उसी पैसे से आपकी लाइब चले आप बहुत सही बात कहरे हैं अभी इटली की परधान मंत्री ने तो ये कहा कि अब किसी भी मुस्लिम सर्णार्थी को जो है कोई दोनेशन नहीं दी जाएगी कोई मजद नी की जाएगी और इटली बहुत सक्ति के साथ मुस् दुनिया है वह बहुत तेजी के साथ तरक्की कर दी है आज किसी भी देश में सरिया जैसे कानून का कोई वजबूत नहीं है आज आदमी चांद पर जहां पोचा और यह आज के यूप में पुरातर सद्यों पुराने सरिया कानून की बात करते है इस से देखेगा यह से आज को पता होना चाहिए सो और्गनिजेशन काम कर रहे हैं भारत में सो और्गनिजेशन भारत में लोगों को इसके बाद आप देखेगा हमारे पास यह के लिए हम यह एक डेटसीट मिली है जेएंड के में घंदूओं को रहने नहीं देते वेस्ट बेंगौल में ममता बनर जी ने वेस्ट बेंगौल का ये फ्यूचर है कि वह बैंगलदेश में मिल जाएगा केरला में इनकी परसंटेज 35 के आसपास हो गई है हर्याना मेवात और नूव पांस सो गाउं मैंसे 135 और 150 गाउं मुस्लिम हो गए हैं और बाइव मुस्लिम हो जाएं तो हो जाएं वहां किसी हिंदू को प्रवेश नहीं करने देते हैं मुसलिम हो गया है । जो कि एक जगए माने जाती थी रिशियों की मनियों की ऐसका जाता है वहां पर इतने मदर से और तो यह लाल तोपी वाले लोग जो रहते भारत वालों को और मने तो काम शुरू करति आइंडिया के लोगों को alors अपने दोबे बचा लो मुस्लमान नहीं होना स shipping दूसरी बात का उसने कहा है कि जो जहाँ है जो खमास का है जो मुस्लिम जहाँ है वहां जिहाद करें यह भारत में भी होगा कुछ सालमबाद तो कोशिस करेंगे पूरी मिलिटरी पुलिस और फिर वो यही रहेगा कि जो जहां है वहां जितने भी उसके आसपास के इंफिडल्स लोग रहते हैं हिंदू क्रिस्चियन बहुत जो भी रहते हैं उनको सब को माट डालो लेकिन यह जो भारत के संदर्प में आप बात करने है पिछले एक दसक के अंदर भारत का हिंदू इन जिहादियों के खिलाफ बहुत जागरुक हुआ है और एक बहुत बड़ी शंख्या में धर्मांतरन देश में रुका है और हिंदूवादी बहुत संग्धन भी खड़े हुए हैं इनके किलाफ और लड़ाई भी लड़ रहे हैं और इनसे मुकाबला भी कर रहे हैं तो वह यहां कानून भी इनको सजा दिने का काम कर रहा है इन पर लगाम लगाने का काम कर रहा है पी आई एफ जैसे संग्धन पर सरकार ने सकती से लगाम लगाई यह उसको कुचल दिया है लेकिन एक बात आप बिल्कु ठीक कह रहे के लिए चुनोती होगी और एक समस्या होगी बड़ी चुनोती हो गई है और यह समस्या हो गई है इन फैक्ट हमारे अनुसार आप लोग लेट हो रहे हैं लेट हो गए हैं और अगर अगर आपने कुछ तो भी टाला मटोली की तो आगे के 25-30 साल के बाद आपको इस इस situation को handle करना मुश्किल हो जाएगा बहुत बहुत धन्यवाद आपने बहुत बेवाकी के साथ बहुत सांदार तच्छों के साथ हमसे बातचीत की हम आगे भी आपसे बातचीत करेंगे इस्राइली और भारत के संदर्ब में आपका कारिकरम में जुड़ने के लिए बहुत ब बारत जाइज रहाएगा बहुत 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 बनुवाद बनुवाद